हेलो प्रेंट्स केसे आप लोग आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ हीटेन सेटिंग्स और फिजर्स के बारे में जिनके बारे में आपको बता होना चाहिए अगर आपके पास है एक वोगो एफ़ान डिवाइस स्वेतर ट्विस्टिंग टेम लेट्स जूम राट कर लिजे क्योंकि उसके बाद आप फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे 20 सौंग्स एपको अपडेट करने के बाद आपको ऊपन कर लिजे और ऑनलाइन का ओप्शन है यहां पर वहां पर क्लिक करके आपको जो भी सौंग डाउनलोड करना है उसे डाउनलोड कर लिजे फ्रेंट्स पोको अपन गूगल एयार कुर सौपोटेट है तो आप कोई भी एयार रिलीटेट अप डाउनलोड करके उसका फायदा उठा सकते हैं जैसे कि गूगल मैजर, मोस्टर पार्क और बहुत सारे कुल एप्स मैं आपको कुछ एप्स के लिंग डेस्क्रिप्शन प ज्यादा फास्ट है पर अगर आप इसे और भी फास्ट बनाना चाहते हैं तो डिस्प्ली सेटिंग्स के अंदर रिज टू वेक इनेबल कर दिजे अब आप फोन को हाथ में लेते ही वेक होके फोन फिसको डिटेट करके उनलोग हो जाएगा पावर की को प्रेस करना नहीं पूड़ेगा फ्रेंट्स फोको एफन पहली से ही केमरा टू एपाई इनिवर्ट है तो आप बिना रूट किये डायरेक्ट गुगल केमरा और कोई भी केमरा एप को इस्टल कर पाएंगी लाज डिस्पले के बज़े से एक हाथ में फोन को ओपरेट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है उसके लिए आप एडिशनल सेटिंग्स पे जाके वान हैंडेड मोट को अन कर सकते हैं लेप्ट हेंड से यूच करने के लिए आप होम बोटन से लेप्ट के तरफ स्वाइब किजे और राइट हेंड मोट के लिए स्वाइब राइट फ्रम दे होम बोटन पोको एपन पे सेकंड स्प्रिस फिचर के मदस से कोई भी फाइल और एप को सीक्यूर कर सकते हैं second space को आप alternate pattern, pin और fingerprint एंटर करके एक्सेस कर पाएंगे माली जमाई यहाँ आप लोग स्क्रिन पे मेरा pattern ड्रोग करता हूँ तो यह normal mode पे unlock हो जाएगा फोर मैं जब लोग स्क्रिन पे दूसरा pattern ड्रोग होंगा तो यह directly second space पे आजाएगा आप file manager के अंदर swipe down करके fingerprint और कोई भी pattern और pin के मदद से files को hide कर सकते हैं यहाँ पर आप आपके कोई भी private images, videos को securely hide करके रख सकते हैं next feature है full screen mode अगर आप navigation buttons को hide करके whole skin का मज़ा लेना चाहते हैं तो full screen display को on कर लिजे और आप back के लिए right और left images से swipe कर सकते हैं bottom screen से swipe up करके home screen पे जा सकते हैं और swipe up करके और आप pause करते हैं तो recent apps open हो जाएगा home screen पर right swipe किजे और shortcuts में जो three dots है यहाँ पर आप click किजे यहाँ पर आप आपके पसंग के हिसाब से कोई भी eight apps को shortcut में रख सकते हैं फ्रेंट्स आप lock screen से right swipe करते हैं तो फ्लेश लाइट का shortcut और wallpaper को रूसेल का option मिल जाएगा अगर आप इसे on करते हैं तो आपका lock screen wallpaper automatically change होगा और साथ में wallpaper के बारे में कुछ information भी आपको यहाँ उपर मिल जाएगा और lock screen पे left के तरफ swipe करके camera में आप quickly जा सकते हैं तो फ्रेंट्स यह थे कुछ hidden features अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको कुछ और hidden features के बारे में बताऊं तो आप नीचे comment करके बता सकते हैं और एसे ही और इंट्रेस्टिंग वीडियोज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ भी बेल आकोन को प्रेस करना मुद बुलना वीडियो चलागा तो एक लाएक और एक सर जरू करना thank you for watching this video and keep smiling this is johnsmart signing out